किप टाउन में हमारी बेटिया नहीं हारी, बीसिसियाई हारा है क्योंकि हमारे बोर्ड के लिए महिला क्रिकेट तो बस खिलोना है हर्मन प्रीत आप यू मुह मन धको, हमें आप पर गर्व है, मुह तो आज बीसिसियाई वाले बॉस को धकना चाहिए मेंस टीम के लिए फलाना कोच धिकाना कोच और महिला टीम तो बस राम भरो से ना कोई फिल्डिंग कोच, ना कोई मेंटल अजिस्टेंट कोच, फिर कैच नहीं छूटेंगे तो और क्या होगा आसू भरी आखें, चहरा हतेलियों से छिपा हुआ, जाना पहचाना हट ब्रेक, फाइनल का सपना तूटने पर वही निराज चहरे एक रन आउट जो जीवन भर परिशान करेगा बीमेन इन ब्लू के लिए ये कोई नया नहीं था बार-बार हमारी बेटियों को ये दुख सहना पड़ता है जिसका जिम्मेवार कोई और नहीं, दुनिया की सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ड कही जाने वाली BCCI है जो मैंस क्रिकेट के लिए तो तमाम सुख सुविदाएं उपलब्द कराते हैं पर महिला क्रिकेट टीम के लिए पूरी कोचिंग स्टाफ भी उपलब्द नहीं कराते और वो भी तब जब महिला क्रिकेट टीम T20 वर्ल्ड कप खेलने जा रही है ऐसे में हम क्यों दोस्दे हमारी बेटियों को वो तो उमीद से बहतर क्रिकेट खेली है गोनाहा तो सारा BCCI का है जिनने बस मेंस टीम का पैसा और ग्लैमर पसंद है उनके इसाब से बेटियां तो सिर्फ साउत अफरिका घूमने गई है उनके लिए बेचारी हिंदुस्तान की बेटियों को बार बार ये दुख सहना पड़ता है इससे पहले 2017 के 50 OVER के Wish Cup के Final में जगे बनाई जहां वो England के खिलाफ हार गए एक साल बाद वो केरेबिरियन में T20 World Cup के सेमि फाइनल में England से हार गए दो साल बाद T20 World Cup के Final में मेलबर में आस्टेलिया से पिछले साल जैसे ही राष्ट मंडल खेलों में क्रिकेट की वापसी हुई हमारी बेटियों के बर्मिंगम में फाइनल में आस्ट्रेलिया से हरा कर रज़त पदक पर ही संतुष्ट होना पड़ा और अब ये केप टाउन जहां सेमी फाइनल में आस्ट्रेलिया से 5 रन से हर का सामना करना पड़ा केप टाउन में हर की सबसे बड़ी वज़े बनी खराफ फिल्डिंग, छूटे हुए कैज, खराफ शेत रक्षन, तालमेल का भाव अगर भारतिय टीम ने अपनी फिल्डिंग में बहतर प्रदर्शन किया होता तो कल कंगारूं को 120 रन बनाने के भी लाले पड़ जाते फिल्डिंग में खराफ प्रदर्शन के कारण ही ऑस्टेलिया 170 के पार जा पहुँची भारत को खराफ फिल्डिंग की वजए से एक दो नहीं बलकि पूरे 70 रनों का नुकसान हुआ मैच में सबसे ज्यादा रन बनाने वाली मुनी और लेनिंग को सस्ते में आउट करने का कई बार मौका मिला पर भारतिय टीम ने उन तमाम यौखों को गवा दिया इसके अलावा फिल्डिंग में भी फंबल के कारण 20 से 25 रन अतरिक्त बन गए हालाकि इसके लिए दो शमारी बेटियों का नहीं था ये सारी गलती BCCI की थी और महिला क्रिकेट में पावर हाउस बनने की खुआहिश रखने वाली BCCI को इसहार से शर्मानी चाहिए जो बल्ले बाजी सलाहकार के रूप में सीनियर महिला टीम के साथ पुरसों की अंडर 90 और ये टीमों को समाल रहे थे उन्हें T20 वर्ल्लकप के लिए टीम का असिस्टन्ट कोच बनाया गया उनकी सहायता करने के लिए BCCI के पास सिर्फ ट्रॉय कुली थे एक तेज गेनबाजी कोच, ना कोई फिल्डिंग कोच, ना कोई मेंटल कंडिशनिंग कोच, ना कोई थ्रोडाउन कोच उपर से ब्रमेश प्योवार के आसपास नहीं होने से हमारे स्पिनर्स दीपति शर्मा, राजिश्वरी गायकवार, राधा यादव और देविका वैद की साहिता के लिए कोई नहीं था, यहां तक कि साई राज बहुतुले, जो पहले अंडर 90-220 वर्ल्ड कप चैंपियन टीन के साथ साथ अफरिका में थे और जिनकी परिस्तितियों का अनुभाव काम आ सकता था, उन्हें भी वापस रहने के लिए नहीं कहा गया, इसके बजाए उन्हें बॉर्डर गावसकर ट्रॉफी के लिए पुरुसों की टीम के साथ देखा गया, यानि बीसिसियाई के लिए महिलाओं की T20 वर्ल कप जीतन लेने जारी है, उनके साथ एक मजबूत सहयोगी श्टाफ ना होना बेहद शर्म की बात है